फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ किस तरीके से आप अपने फ़ोन में जो कि ऐप लॉक को सेट कर सकते हैं। मेरे पास है रेडमी का Redmi Note 9 और इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ किस तरीके से ऐप लॉक सेट कर सकते हैं ईजीली, ठीक है। तो इस वीडियो को ठीक नीचे आपको रेड कलर में सब्सक्राइब दिखेगा इस साइड में, तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस साइड में लाइक का बटन दिखेगा तो उसे भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें जाना होगा सेटिंग में। तो मैंने सेटिंग पे क्लिक कर दिया है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। स्क्रॉल करना है ऊपर की तरफ और यहाँ पे आपको दिखेगा बहुत सारे ऑप्शंस, तो आपको और ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको फाइंड करना है आपका सिक्योरिटी, ठीक है। तो आ, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐप्स दिख रहा है, पासवर्ड दिख रहा है एंड सिक्योरिटी। तो इस पर क्लिक करेंगे। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐप लॉक नहीं दिख रहा है, तो लॉक स्क्रीन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे भी नहीं दिख रहा है क्योंकि ये लॉक स्क्रीन है। तो ऐप कहाँ पे दिखेगा, ऐप्स जो पासवर्ड होता है वो कैसे दिखेगा, तो हमें जाना होगा यहाँ पे सिक्योरिटी पे, ये वाला। उसके बाद आपको यहाँ पे फाइंड स्टेटस ऑफ, इस पे भी नहीं दिख रहा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स है कहाँ, तो आपको यहाँ पे अगर नहीं दिखता है तो लॉक पे जाए और लॉक पे आपको फाइंड करना है। और लॉक पे भी नहीं मिलता है तो आपको एक और तरीका है जो मैं आपको बताऊंगा जो कि आपको काम आएगा। तो उसके लिए आपको सर्च बार में लिख देना है ऐप लॉक, ठीक है। उसके बाद इस पर क्लिक कर देना है, उसके बाद इस पर क्लिक कर देना है। जो भी आपका लॉक हो लगा हुआ उसको ड्रॉ करना है। उसके बाद आपको फिर से उसको ड्रॉ करना है, ठीक है। आप चाहे तो यहाँ पे पैटर्न चेंज भी कर सकते हैं और नेक्स्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए मैंने पैटर्न लगा लिया है। अब यहाँ से बोल रहा है कि आपको साइन इन करना होगा, तो मैं नॉट नाउ पे क्लिक कर देता हूँ, मुझे साइन इन नहीं करना है। फेस लॉक नहीं लगाना है तो इसको भी कैंसिल पे क्लिक कर दूँगा। फिंगरप्रिंट नहीं लगाना है तो इसको भी कैंसिल पे क्लिक कर दूँगा। अब यहाँ से जिस जिस ऐप में लगाना चाहते हैं उसको आपको इनेबल करना होगा और उससे आपका जो काम है और आसान हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद ये आपका ऐप लॉक लग चुका है। अब कुछ नहीं करना है, बस इनेबल कर देना है। और इसको मान लीजिए आपको डिसेबल करना हो तो वो कैसे करेंगे ये भी बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो चलिए सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि हमारा जो ऐप लॉक है वो सेट हुआ है या नहीं। फ़ोन पे खोलता हूँ तो आप देख सकते हैं ऐप लॉक लग चुका है। अब इसको हम इस तरीके से ड्रॉ करके खोलेंगे। अब चलिए जानते हैं कि इसको हटाना हो तो क्या करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। हटाने के लिए आपको जाना होगा सबसे पहले सेटिंग में फिर से लिखना है ऐप लॉक, ठीक है, इस पर क्लिक करना है, आपका जो ऐप हो वो लगाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इसको कैंसिल कर देना है, इसको भी कैंसिल कर देना है और यहाँ से आपको टर्न ऑफ कर देना है। अब ये जो आपका ऐप लॉक है वो हट चुका है। अब हम चेक करेंगे दोबारा से जा कर के कि हमारा ऐप लॉक हटाया नहीं, तो आप देख सकते हैं हट चुका है। इसी तरीके से आप अपने फ़ोन में ऐप लॉक लगा सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार and good bye, take care.